तर्ज माफी व मुआवचे से वंचक शेत्र के किसानों में सरकार के प्रती नाराजगी मानगरोल हर बार चुनावों के वक्त सभी राजनीतिक दलो द्वारा किसानों के बीच की जाने वाली घोशनाओं के बाद भी खेती किसानी से जुली मूल भूत एवं अतियावश्यक समस्याओं का समाधान किसानों के काफी प्रयासों के बाद भी नहीं हो पाता है और बेबस किसान चुनावी घोशनाओं को धरातल पर आने तथा उनके अच्छे परिनामों की आस में पांच साल इंतजार करता है और फिर चुनाव आते ही पुरानी घोशनाओं पर परदा डाल कर नई घोशनाओं का अमबार लगा दिया जाता है केंद्रव राजय सरकार के वर्तमान बजट से किसानों को काफी उम्मीद थी मगर दोनों ही दलों ने अपनी घोशनाओं के अनुशार ना का आज माफी का वादा पूरा किया और नाही फसलों का न्यूंतम समर्थन मूल्य निर्धारत किया गया इसी बात से नाराज किसान अब वादा खिलाफी करने वाले दलों वा उनकी प्रतिनिदियों को सबक सिखाने की तयारी में जुत रहा हैं सयोक किसान संघर्ष समिती की ग वाली संख्या में जुटे किसानों ने एक स्वर में कहा कि गत्विधान सभा वलोक सभा चुनाव में दोनों ही दलों की ओर से राष्टी अकृत बैंकों से जुले किसानों की कर्ज माफी का वादा किया गया था जो आज भी अधूरा है फसलों का समर्थन मूय तथा फसल ख ख्यालेओं पर गोशालाओं का निर्मान करवाने की घोशना बड़े जोर शोर से की गई थी जो आज भी लंबित पड़ी हुई है सिचाए हेतु दिन में 10 घंटे तथा घरेलू रूप से 24 घंटे बिजली की घोशना के बाद भी वर्तमान में गः रामीन इलाकों में हर र अना इलाकों में लोगों में कई बीमारिया पनप रही है जो आमजंता के जीवन से खिलवार है सभाको राकेश मीना नैनुराम बैर्वा शिशुपाल मीना राजेंद्र मीना नदलाल मीना मांगरोल चेयर मैन कोशल सुमन महावीर पांचाल मनोज कुमार सीमा खान दिलीक मी पहले केंद्रवर राज्य सरकार अपनी अधूर घोशनाओं को पूरा करे फिर किसानों के बीच वोट मांदने आया अन्य था अधूरी घोशनाओं पर आगामी चुनावों में परिनाम निश्चित ही विप्रीत होंगे सैयोक किसान संधर्ष समिती के सयोजक रामचंद मीन ने कहा कि क्षेत्र का किसान दोनों ही सरकारों से उम्मीद लगाये बैठा है किसानों का साथ पाना है तो किसानों की वाज़िप समस्याओं का समाध्ğimiz अनिवार्य है वर्तमान में किसानों की समस्याओं का समाधान करने की बजाए लोगतांत्रिक तरीके से किसानों की आवाज उठाने वाले किसान प्रतिनिद्यों को ही प्रतारित करवाया जा रहा है जिससे किसानों में सहानु भूती की जगल सरकार की प्रती किसानों में आक्र त्यनारायन महेंद्र मीना सहित बड़ी संख्या में किसान शमिल थे सभा के दौरान उपस्थित किसानों द्वारा सर्व सम्मती से अपनी मुख्य समस्याओं को चिनहित कर एक प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें मुख्य रूप से किसानों की सम अरिकर्ज माफी वद 2022 खरी भटवारा गाउं हुए अन्य किसानों को बीमा राशी जारी करने सहित अन्य मांगों को प्रमुक्ता से प्रस्ताव में शामिल कर सरकार से शीग्र समाधान की मान की गई इस सबसर पर